हे गाइस, जय Hind, welcome to the Hindu analysis of Vanicademy, जिसका कि मोटो है aim for excellence. And I hope कि आप सबकी preparation जो है बहुत ही बढ़िया चल रही होगी। एंड आज हम twenty first and twenty second का twenty first and twenty second का uh, हम कंबाइन करेंगे जो एनालिसिस होगा। और चलिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक्स जो हम कवर करेंगे। सबसे पहले uh, जो यहाँ पे टेक टेक News हैं जो मैंने यहाँ पे इंक्लूड की हैं, uh, ये अराउंड थ्री टू फोर News है यहाँ पे। और इंक्रीजिंग जो कोविड नाइन्टीन केसेस हैं उसके बारे में बात करेंगे। और uh, कल की एक News थी ईज पाथ फॉर बिजनेस, और उसके अंदर uh, नीति आयोग का क्या कहना है, क्या उसका उनका फ्रेमवर्क है, उसके बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट जो है कार्टून सेक्शन है, then एक डेटा पॉइंट है, और उसके बाद एक एडिटोरियल डिस्कस करेंगे navigating the navigating the storm. और उसके बाद स्टेट ऑफ द डे में बिहार के बारे में देखेंगे, उसके कैपिटल, उसके नेबर्स और काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन उसके रिलेटेड देखेंगे। Not only for the UPSC CSE but also for the other exam, जैसे रेलवेज रेलवेज के एग्ज़ाम्स होते हैं या बैंकिंग के एग्ज़ाम्स रहते हैं, क्लर्क का, पीओ का, उसके लिए भी ये एनालिसिस जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जो बच्चे UPSC CSE की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए स्पेशली जो uh, ये वाली जो वीडियोस हमने बनाई हैं, और आप I hope कि आप सब लोगों ने uh, ये वाले जो फर्स्ट पार्ट जो इसका बना था सैटरडे को वो आपने देख लिया होगा। और संडे को ये नहीं आएगा और मंडे से लेके सैटरडे को ये डिस्कस किया जाएगा। ज्योग्राफी का और पॉलिटी के Current Affairs इसमें रहेंगे, और बाकी सारे जो सब्जेक्ट्स हैं उसके भी Current Affairs जैसे इंटरनेशनल रिलेशंस और बाकी सारे भी वो वो भी हम रिवाइज करेंगे मंथ वाइज। और उसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हिस्ट्री के भी हम डिस्कस कर रहे हैं। पार्ट फर्स्ट जो उसका है I hope कि आप लोगों ने देख लिया होगा। उसके बाद पॉलिटी के भी पार्ट वन जो है वो हो चुका है, और आप इन वीडियोस को जाके वहाँ पे देख सकते हैं। Vanicademy आप सर्च कीजिए, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और नोट बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहें। और ये वाली वीडियोस जो हैं, जो बच्चे UPSC CSE की तैयारी कर रहे हैं, आप जानते होंगे कि ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जून को एग्ज़ाम है और एग्ज़ाम में अभी बहुत ही कम डेज रह गए हैं। हरी अप गाइज, और जल्दी से आप लोग ये वीडियोस देख लीजिए ताकि आपके जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, जो uh, हर कोई टॉप पर हर टीचर रिकमेंड करता है कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं वो आप लोगों को करने हैं। पहले हमने सिलेबस वाली जो वीडियोस हैं वो भी डाल दी हैं, आप वहाँ से सिलेबस वाली जो वीडियोस हैं जी एस वन टू थ्री की वो मल्टीपल टाइम्स वहाँ पे देख सकते हैं, और वहाँ पे आपको आपके दिमाग के अंदर वो चीज़ें बैठ जाएंगी अच्छे से। और उसके बाद आप जो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस वाली जो वीडियोस हैं वो भी आप देखते रहिए। और शेड्यूल जो है आपको पता ही है, सुबह पाँच बजे ज्योग्राफी की वीडियो आती है, ज्योग्राफी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सात बजे Current Affairs हम डिस्कस करते हैं, रिवीजन करते हैं। वहाँ पे नौ बजे को ये News एनालिसिस आता है। उसके बाद शाम पाँच बजे को पॉलिटी का रहता है। आप पूरे अपने दिन में बाकी जो शेड्यूल है आप कवर कर सकते हो। शाम पाँच बजे जो हिस्ट्री की क्लास रहती है प्रीवियस ईयर की, और शाम सात बजे पॉलिटी की रहती है क्लास, जो कि एक बहुत ही छोटे टाइम पीरियड के अंदर आठ से दस पंद्रह मिनट के अंदर आपको ये कवर करवाए जाते हैं डेली पाँच पाँच क्वेश्चंस। और आप लोग देख लो कि अगर आपने सिक्सटी डेज़ अगर आप रेगुलरली ये वीडियोस को देखते हो और आपका नाइन हंड्रेड और नाइन हंड्रेड से लेकर वन थाउजेंड जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो आप डिस्कस कर लोगे और कवर कर लोगे, यानी कि आप एक तरह से जो वहाँ पे टेन जो क्वेश्चन पेपर्स हैं वहाँ पे आप वो लगा लोगे एक तरह से दो महीने के अंदर। और Prelims के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इन वीडियोस को ज़रूर देखें और अपने जो फ्रेंड्स हैं उनके साथ भी आप शेयर कर सकते हैं। कोट ऑफ द डे में स्टार्ट करेंगे हम। एलॉन मस्क का ये कोट है। एलॉन मस्क जो है सीईओ है स्पेस एक्स के, और क्या-क्या इनके मिशंस हैं, क्या इनके डिसीजंस वहाँ पे ये लेते हैं स्पेस एक्स और उसके अंदर, और क्या इनके फ्यूचरिस्टिक्स आइडियाज़ हैं वो आप देख सकते हो। और यहाँ पे इनका एक कोट है, if something isn't enough, if something isn't something's important enough, अगर कोई चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, उसके लिए आप ज़रूर ट्राई करें। Even if the probable outcome is failure, अगर प्रोबेबिलिटी है कि प्रोबेबल जो आउटकम है अगर वो फेलियर भी हो, लेकिन फिर भी आप ट्राई करें। अगर आपको पता है कि कोई चीज़ बहुत ही आवश्यक है आपके लिए, बहुत ही ज़रूरी है, ज़रूर उसके लिए ट्राई करें, ट्राई करें, दोबारा से ट्राई करें और one day you will achieve it. Even if the probable outcome is failure, you must try for that. Let's start with the important news and editorial. सबसे पहले फर्स्ट पेज के ऊपर uh, कल वाला ये News है, ईज पाथ फॉर बिजनेस, और प्राइम मिनिस्टर uh, मोदी ने, प्राइम uh, जो हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने uh, ये बताया था। और क्या वे फॉरवर्ड है uh, नीति आयोग का। NITI Aayog meeting had six key issues on its agendas. और क्या क्या है, making India a manufacturing power house, reimagining agriculture, और उसके बाद इम्प्रूविंग फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर देश के अंदर इम्प्रूव करना, accelerating human resources development, improving service delivery at grass root levels and health nutrition. We have to honour this enthusiasm of the private sector, of the private sector, give it as much opportunity in Atmanirbhar Bharat campaign. Uh, इनका कहना है, प्राइम मिनिस्टर का कहना है कि जो प्राइवेट सेक्टर है उन्हें भी हमें मौका देना चाहिए कि वो भी uh, साथ में चल के, जो गवर्नमेंट सेक्टर है या प्राइवेट सेक्टर दोनों साथ में चल के, we aspire for India's growth. और उसके अलावा आत्मनिर्भर की यहाँ पे बात की गई है, सेल्फ डिपेंडेंट की, सेल्फ सफिशिएंसी की, उसकी यहाँ पे बात की गई है। और इसके अलावा जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स रहते हैं आप वो भी आपको याद होने चाहिए। चलिए गाइज एक क्वेश्चन है आपके लिए, आप कमेंट बॉक्स के अंदर जो एक्सेसिबल है आपके लिए, आप यहाँ पे अभी बताएँ कि आ, क्या आपको पता है कि आ, जो एस डी जीज़ हैं जो हमने पहले भी डिस्कस किए हैं वो कितने एस डी जीज़ हैं, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं वो कितने हैं। चलिए आपको मैं हिंट भी देता हूँ, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन और एटीन। इसमें से आपको बताना है कि कितने एस डी जीज़ हैं, कितने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं जो यूनाइटेड नेशंस ने पूरे ग्लोब के लिए, पूरे वर्ल्ड के लिए बनाए हैं, ताकि हमारे टारगेट्स हों कुछ, एज अ ग्लोबल कम्युनिटी हमारे कुछ टारगेट्स, टारगेट्स हों सस्टेनेबल कम्युनिटी के लिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं और वो जो अचीव करने हमने 2030 तक अचीव करने हैं वो कितने गोल्स हैं आप लोगों ने सुना ही होगा और आपको वो बताना होगा कि कितने हैं, फिफ्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन और eighteen. Amid surge in cases centre orders more R T P C R test. देखिए आर टी पी सी आर जो टेस्ट है उसे बढ़ाने की यहाँ पे ऑर्डर दिया गया है सेंटर की, सेंटर से। और जैसे कल की न्यूज़ में आपने देखा होगा कि पढ़ा होगा न्यूज़पेपर में से, cases spike in Maharashtra and Punjab. Maharashtra और पंजाब के अंदर यहाँ पे ओवरऑल अगर इंडिया की बात करें तो वहाँ पे इतने सारे केसेस नहीं हैं। हाँ बढ़ रहे हैं पहले से ज़्यादा, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं है ग्रोथ वहाँ पे। लेकिन दोबारा से महाराष्ट्र के अंदर और यहाँ पे पंजाब के अंदर आप केसेस जो हैं, although the cases are very less, cases तो हम जानते हैं कि बहुत कम है, लेकिन दोबारा से जो uh, ये ग्राफ का एक चेंज हुआ है यहाँ पे, uh, दोबारा से जो केसेस बढ़ रहे हैं वो uh, जो है हमारी कंट्री के लिए एक सही बात नहीं है। और इसी को लेके यहाँ पे आज जो न्यूज़ है R T P S, R T P C R जो टेस्ट है उसे बढ़ाने की उसे ऑर्डर दिया गया है स्टेट की स्टेट, स्टेट की तरफ से। और आर टी पी सी आर जो टेस्ट है reverse trans transcriptase polymerase chain reaction जो है, इसके आप फुल फॉर्म देख सकते हो यहाँ पे, रिवर्स ट्रांसकी ट्रांसक्रिप्टेस, ट्रांसक्रिप्टेस पॉलीमरेज जो चेन रिएक्शन है इसकी आप फुल फॉर्म याद रख सकते हो। और उसके अलावा अगर आपको टाइमलाइन वगैरह पूछी जा सकती, पूछी जाती है इसकी कोविड नाइन्टीन का क्या इम्पैक्ट था, और तब आप इस तरह के जो टेस्ट हैं वहाँ पे इंक्लूड कर सकते हो, बता सकते हो वहाँ पे। और सिक्स स्टेट्स को अभी कहा गया है, six state told to step up surveillance containment. Next जो है टेक्निकल न्यूज़ जो हमने कल वाले पेपर से इंक्लूड किए हैं, मैमोथ टेल, उसके बाद गॉजिंग एक नया जो एलिमेंट है उसके जो पीरियोडिक टेबल रहता है, जो बच्चे अभी टेंथ में होंगे या नाइन्थ सेवन से ही बेसिकली सेवन्थ एट से ही बता दिया जाता है पीरियोडिक टेबल के बारे में साइंस सब्जेक्ट के अंदर। और जो आईसीएसई के बच्चे रहते हैं उनको तो सेवन स्टैंडर्ड से ही, सिक्स सेवन से ही जो केमिस्ट्री, फिजिक्स और जो बायोलॉजी है वो सेपरेट करके दिए जाते हैं। और सीबीएसई के अंदर जो टेंथ तक बेसिक साइंस रहती है और उसके बाद जो प्लस वन प्लस टू में नॉन मेडिकल बच्चे करते हैं वो इसके बारे में पढ़ते होंगे ज़रूर। मेडिकल वाले बच्चे भी पढ़ते हैं, नॉन मेडिकल वाले भी। और जो स्ट्रीम्स रहती हैं वहाँ पे ये इस, ये जो एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर यहाँ पे 99 है, डिस्पाइट इट्स आइंस्टाइनियम है इसका नाम आइंस्टाइनियम, और despite its being hard and exceptionally exceptionally radioactive, chemist have studied element 99 einsteinium जो इसका नाम है, and characterized its properties in the lab. Discovered इसके इसे किया गया था 1952 के अंदर from the debris of atomic bomb के डेब्रिस से इसे डिस्कवर किया गया था 1952 के अंदर। The element has not been study so far, अभी तक इसे स्टडी नहीं किया गया था। और in an article in Nature chemist using less than 250 nanograms of the element gauged its bond distance. अभी इसका जो है एक आर्टिकल है इन नेचर के अंदर, chemist use less than 250 nanograms of the element, इतना अभी इन्होंने एलिमेंट यूज़ किया है गॉज्ड इट्स बॉन्ड डिस्टेंस को पता करने के लिए, उसके ऊपर अभी रिसर्च चल रहा है यहाँ पे। और इसका एटॉमिक नंबर है 99 और आइंस्टाइनियम इसका नाम है। जो बच्चे साइंस पढ़ते हैं उनके लिए भी, लेकिन जो एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत हेल्पफुल रह सकता है कि कौन एटॉमिक नंबर 19 आइंस्टाइनियम जो क्या है, और इसका एटॉमिक जो वेट है वो भी है यहाँ पे, और नाम भी है इसका और सिंबल भी है ई एस। और उसके बाद एक और न्यूज़ है mammoth tail, climate change and not extensive hunting by humans may have driven the large mammals of North America such as mammoths and glyptodons to extinction, a newly a new study suggest. देखिए साइंस एंड टेक के अंदर या इकोनॉमिक एंड जो बायोडाइवर्सिटी है जी एस थ्री के अंदर और Prelims के अंदर एनवायरनमेंट के रिलेटेड ये न्यूज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकती है, मैमथ्स के बारे में है। और जैसे नेचर कम्युनिकेशंस के अंदर एक जर्नल है उसके अंदर इसे पब्लिश किया गया था। The study used a novel statistical method to to deduce that 13,000 years ago, 13,000 years ago, the intense lowering of temperatures resulted in their slow de- uh, decline. इस समय uh, 13,000 years ago से पहले the intense lowering of the temperature, बहुत ही जब टेम्परेचर जो है रिड्यूस हुए, लोअर हुए, वो uh, वो uh, वो थे इसके डिक्लाइन के पीछे वो कारण था। लेकिन यहाँ पे स्टार्टिंग में जैसे आप पढ़ सकते हो, climate change and climate change and not the extensive hunting by human may have driven the large mammals of North America. यहाँ पे बताया गया है कि ह्यूमन जो हंटिंग करते हैं वहाँ पे, ह्यूमन की हंटिंग की वजह से नहीं बल्कि क्लाइमेट चेंज होने की वजह से ये जो वहाँ पे मैमथ्स हैं, इनकी जो पॉपुलेशन है उस टाइम पीरियड नॉर्थ अमेरिका के अंदर ये पाए जाते थे मैमथ्स, और उनकी जो पॉपुलेशन डिक्लाइन हुई है that is due to the climate change. और यहाँ पे मैपिंग नैप्स यानी कि छोटे-छोटे जो हम नैप्स लेते हैं उसके बीच में कंपेयर करके वहाँ पे जो एनिमल्स रहते हैं वहाँ पे कंपेयर करके बताया गया है यानी कि जो हमारे नैप्स हैं या छोटे, कई बार हम बीच-बीच में नैप ले लेते हैं तो क्या कितने रिस्पॉन्सिबल हैं वो हमारी हेल्थ को लेके, यहाँ पे उसके बारे में बताया गया है। Your liking for siestas may actually lie in your genes, finds a new study in the Nature Communications. इसी जर्नल के अंदर ये स्टडी बताई गई है। Undertaking a study from genetic information from five lakh four lakh sorry four lakh fifty two thousand six hundred and thirty three people, researchers found 123 areas of the human genome that could be responsible for how often a person naps in the afternoon. They also found preliminary links between napping habits and cardiometabolic health. Cardiometabolic health और उसके अलावा क्या रिलेशन है इसके बीच में। They also found preliminary links between napping habits जो रहती हैं और कार्डियोमेटाबॉलिक जो हेल्थ रहती है, इसके बारे में इन्होंने स्टडी किया यहाँ पे, और ये भी आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट जो है कार्टून सेक्शन है, एंड I don't think कि मुझे इसे आपको समझाने की ज़रूरत है। The Hindu ने कवर किया है और आर्टिकल 19 जो है वो हमें यहाँ पे फ्रीडम देता है। सिक्स फ्रीडम्स जो यहाँ पे रहती हैं उनमें से एक फ्रीडम है कि हम अपने व्यूज़, ओपिनियंस और बिलीफ्स को एक्सप्रेस कर सकते हैं through lithography, then writings, then all these things वहाँ पे दिए हुए हैं। और आर्टिकल 92, 19 सब क्लॉज जो 2 है उसके अंदर रीजनेबल जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो भी दिए हुए हैं। और इसमें आप देख सकते हो uh, कि क्या अभी पेट्रोल के प्राइसेस, चलिए मैं आपको बता ही देता हूँ किस तरह से जो पेट्रोल के प्राइसेस बढ़ रहे हैं यहाँ पे। और ऑलमोस्ट स्टेट्स के अंदर जो है अभी 90 प्लस 100 के पार हो चुका है जो पेट्रोल का प्राइस है। और किस तरह से जो प्राइसेस ये होते हैं, थोड़े दिन पहले हमने दा इसी एनालिसिस के अंदर हमने डिस्कस किया था कि स्टेट का कितना शेयर रहता है उसमें और सेंटर का कितना शेयर रहता है टैक्स के, जो इस पे टैक्स लगाया जाता है जो उसके ऊपर, तो वो आप जाके एनालिसिस जो है देख सकते हो। देन ये एक और डेटा पॉइंट है यहाँ पे, मोर केसेस लेस टेस्ट। अभी जो after peaking in mid September 2020 the number of COVID nineteen cases in India has been consistently declining. जो मिड सितंबर के अंदर जो number of the COVID nineteen cases in India जो है uh, वो डिक्लाइन हो रहे हैं पीक के बाद। And however in the past week some states have reversed this trend. और अभी जो ट्रेंड है उसका वो रिवर्स हुआ है, जैसे कि महाराष्ट्र और पंजाब के अंदर हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है कि किस तरह से डिक्लाइन होने की, जब डिक्लाइन हो रहा है फिर से दोबारा से जो कर्व है वो ऊपर की तरफ जा रहा है केसेस का। New cases have surged, alarming cases increased in February 2021 amid reduced testing in both these states. Test को कम किया गया है, टेस्ट कम किए गए, रिड्यूस्ड किए, रिड्यूस किए गए, लेकिन फिर भी जो कोविड नाइन्टीन के केसेस हैं वो बड़े हैं। This is of concern because the rise in cases cannot be attributed to increased testing. Going, going forward, test should be ramped up in these states to identify more positive, more positives in a shorter duration to mitigate the disease spread. देखिए यहाँ पे बताया गया है राइटर, राइटर के द्वारा कि जो ये कंसर्न अभी बढ़ रहा है क्योंकि जो केसेस हैं वो पहले जो सितंबर के अंदर, मिड सितंबर के अंदर जो पीक को उसने छुआ था केसेस को, उसके बाद दोबारा से डिक्लाइन हुए हैं और दोबारा से अभी दोबारा से वो बढ़ने शुरू हो गए जो केसेस हैं। और यहाँ पे टेस्ट भी, टेस्ट कम होने के बावजूद अभी टेस्ट स्टेट्स जो हैं उन्होंने बहुत ही कम टेस्ट कर रहे थे, वो टेस्ट का जो रेट्स है पर डे वो भी कम हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी जो केसेस हैं वो बढ़ रहे हैं। यहाँ पे case cases increase, daily cases in Maharashtra and Punjab have recorded a sharp increase in February. इसी मंथ की बात की जा रही है। On Feb 19 the number of daily cases in Maharashtra cross 6000 mark for the first time in nearly 3 months. तीन महीनों के अंदर ये जो दोबारा से उसने 6000 का मार्क जो इसने इंक्रीज किया है। On the same day the number of daily cases in Punjab cross 350 mark for the first time in nearly 2 months. Punjab के अंदर वैसे बहुत कम केसेस हैं, लेकिन फिर भी जितने केसेस वहाँ पे बताए जाते हैं या जितने केसेस पहले थे उस हिसाब से यहाँ पे बहुत ज़्यादा केसेस हैं। और उसके बाद टेस्ट डिक्रीज, यहाँ पे ये भी बताया गया है कि टेस्ट किस तरह से जो है डिक्रीज़ हुए हैं यहाँ पे। More worryingly, the rise of daily cases in these two states cannot be attributed to increased testing levels. यानी कि ये नहीं है कि यहाँ पे टेस्ट पहले इन्होंने बढ़ाए हैं या टेस्ट इंक्रीज़ किए हैं, ये ज़्यादा किए हैं और उस वजह से केसेस आए हैं, बल्कि टेस्ट तो पहले से कम हो गए हैं, लेकिन फिर भी दोबारा से वो इंक्रीज़ हुआ है पैटर्न के अंदर। On the contrary, the average number of tests conducted in, conducted in February reduced compared to January in both states. However, after the alarm, alarming rise in cases, both states have increased testing levels in the last few days.
Positives पर, अ, 100 टेस्ट, 100 जो टेस्ट कंडक्ट किए जा रहे हैं उसके अंदर पॉजिटिव कितने आ रहे हैं ये भी देख सकते हो आप। The chart depicts the number of positive cases identified per 100 test. देखिए बहुत ध्यान से आप इसे पढ़िए और इसी डेटा को आप वहाँ पे अगर आपको कोविड नाइन्टीन के रिलेटेड कुछ आती हैं चीज़ें वहाँ पे, और आपको ये भी Prelims में क्वेश्चन आ सकता है कि जो, अ, सितंबर के बाद दोबारा से वहाँ पे, अ, कंटिन्यूसली डिक्लाइन देखा गया है केसेस में, आप बता सकते हो कि नहीं डिक्लाइन नहीं, दोबारा से फेब के अंदर दोबारा से ये केसेस है सर्च हुए हैं, इंक्रीज हुए हैं। On Feb 20, 1.7 positive cases were identified in Punjab पर 100 टेस्ट। अगर 100 टेस्ट वहाँ पे कंडक्ट किए जा रहे थे, वहाँ पे एक या दो उसमें से पॉजिटिव जो केसेस हैं वहाँ पे आ रहे थे। States highest this year. On the same day 8.9 positive cases, ये बहुत ही बड़ा नंबर है कि 100 टेस्ट अगर महाराष्ट्र के अंदर कंडक्ट हो रहे थे उसमें से 8 या 9 लोग वहाँ पे जो हैं वो पॉजिटिव आ रहे थे, अ, टेस्ट उनके। अ, again the states highest this year. उसके बाद टेस्ट पर positive case, the chart depicts, ये जो नीचे चार्ट है ये आप देख सकते हो, the chart depicts the number of test conducted to find a positive case. On February 20, 61.8 tests and 11.3 tests were conducted in Punjab and Maharashtra respectively to identify one positive case, the lowest for both states this year. Next जो है एडिटोरियल हम डिस्कस करेंगे, अ, डिटेल के अंदर हम डिस्कस करेंगे इसे। द 15 फाइनेंस कमीशन जो है आपको पता है फाइनेंस, अ, कमीशन के बारे में। चलिए आप बताइए कौन से आर्टिकल के अंदर दिया हुआ है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। अभी आप जो, अ, लेफ्ट साइड के, अ, राइट साइड के ऊपर जो चैट बॉक्स अवेलेबल है, लाइव चैट बॉक्स जो अवेलेबल है, वहाँ पे आप, अ, कमेंट करके अभी बताएँ कि कौन से आर्टिकल के अंदर दिया हुआ है। चलिए मैं आपको हिंट दे देता हूँ। आर्टिकल, अ, जो सेंटर स्टेट रिलेशंस रहते हैं और उसमें भी फाइनेंशियल जो रिलेशंस रहते हैं उसमें ये दिया हुआ है। चलिए आप, अ, चलिए, अ, बताइए कि 260 या 170 या उसके बाद, अ, 250 या 280, इन चारों में से कौन से आर्टिकल है, अ, कौन सा आर्टिकल है जिसके अंदर फाइनेंस, अ, जो फाइनेंस कमीशन है उसके बारे में बताया गया है। और क्या आपको ये भी बताना है कि ये जो फाइनेंस कमीशन है क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है या स्टैट्यूटरी बॉडी है। और अगर आपको इसका आंसर नहीं पता तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर पूछ सकते हो कि, अ, सर हमें इसका आंसर नहीं पता और आप हमें, अ, प्लीज़ गाइड, गाइड कीजिए या बता दीजिए। अगर आप पूछोगे तो ज़रूर हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसे बता देंगे, या अभी ही आपको, अ, रिप्लाई करके या जो आपकी क्वेरी है वो हम, हम अभी आपको बता देंगे। The finance, uh, the 15th Finance Commission has adapted well to swiftly, uh, shifting sands, a pair of balanced scales, uh, representing the Union of India and the states.
The cover visual of the fifteenth financial, इस, इसके कवर के बारे में बताया गया है यहाँ पे। The fifteenth finance commission report for the period of 2021 और 2022 और 2025 से लेकर 2026 तक जो है फाइव ईयर की जो इसकी रिपोर्ट है उसके बारे, ये जो पीरियड टाइम पीरियड है इसके बारे में ये जो रिपोर्ट अभी आई है उसका cover seeks to highlight the commission's endeavour, commission's endeavour to maintain an equitable approach at a time when center and states are facing unprecedented revenue stress जो यहाँ पे आ रहा है कोविड नाइन्टीन की वजह से और फिस्कल डिमांड्स की वजह से। The center has accepted much of the commission's broad, uh, uh, broad, rec-, broad recommendation, including giving states a 41% share of the divisible pool of taxes and revenue, deficit grants of nearly 2.9 lakh crore, uh, for 17 states over the next 5 years. 41% share यहाँ पे देने की यहाँ पे बात की गई है। पहले जो 42% शेयर था और 41% जो यहाँ पे शेयर देने की बात की गई है। और ये जो, अ, अमाउंट है ये आपको पता है कि कंसोलिडेटेड फंड की, अ, फंड के फंड से लिया जाता है। This budget has seen an encore with agriculture infrastructure development cess. One wishes the commission had at least noted its displeasure on this practice like its, uh, uh, predecessors did. Uh, unlike them, however, the N.K. Singh led uh, panel had to cope with the, uh, tumultuous shift in the domestic and global macroeconomic landscape. Next जो है आप जो इसकी, uh, सजेशन यहाँ पे जो, uh, राइटर ने यहाँ पे बताए हैं, as N T Rama Rao said, India lives in the states, if center takes them along, center उनको साथ में लेके चले, it might help attain the balance envisaged by commission which is needed to drive the uh, country onto a double engine growth, double engine growth trajectory from the current nadir. N T Rama Rao जो थे ये कौन है ये भी आप अभी, अ, कमेंट बॉक्स के अंदर बताएँ। और इन्होंने कहा था कि इंडिया को, इंडिया जो है अपनी स्टेट्स के अंदर बसता है, जैसे गांधी जी ने या बहुत सारे ऐसे, अ, लोग थे जिन्होंने बताया कि India lives in its villages, इसी तरह से इन्होंने बताया कि India lives in states. If centre, अगर सेंटर उनको साथ में लेके चले स्टेट्स को, तब ऐसा हो सकता है it might help the balance envisaged by the commission. ये जो बैलेंस है कमीशन के द्वारा बना है, कमीशन का, उसमें ये बैलेंस हो सकता है विच इज़ नीडेड, जो कि अभी चाहिए to drive the country on to a double engine growth trajectory from the current nadir. State of the day में आज हम डिस्कस करेंगे बिहार के बारे में। बिहार की स्टेट जो है कैपिटल जो है पटना है, लार्जेस्ट इसकी सिटी जो है पटना है, डिस्ट्रिक्ट्स 38 है इसके। और यहाँ पे बॉडी जो है गवर्नमेंट ऑफ बिहार, इसके गवर्नर आप फागू चौहान इसके देख सकते हो, बीजेपी के हैं जो। और चीफ मिनिस्टर जो इसके हैं नीतीश कुमार हैं। और बाई कैमरल है यहाँ पे लेजिस्लेचर जो है बाई कैमरल यानी कि, अ, असेंबली भी है यहाँ पे, काउंसिल भी है, लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है, लेजिस्लेटिव असेंबली भी है। इसके साथ, अ, अलावा और कौन सी स्टेट्स हैं वो भी आप कमेंट बॉक्स के अंदर बताएँ कि इसके अलावा और कौन सी स्टेट्स हैं जिसके अंदर बाई कैमरल लेजिस्लेचर है।
एरिया इसका 94,000 स्क्वायर किलोमीटर है और एरिया वाइज रैंक इसका ट्वेल्थ है। लेकिन पॉपुलेशन जो डेंसिटी है उसमें ये फर्स्ट रैंक के ऊपर है, पॉपुलेशन वाइज थर्ड रैंक के ऊपर है और लेकिन पॉपुलेशन डेंसिटी वाइज ये फर्स्ट रैंक के ऊपर है। एंड ज़रूर आप इस इनिशिएटिव को सपोर्ट करें। और अगर आपको कोई क्वेरीज हैं और डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको जो WhatsApp नंबर दिया है वो उस पर आप मैसेज करके वहाँ पे कोई भी क्वेरी है या आप कोई भी हेल्प लेना चाहते हो तो वहाँ पे आपको एक्सेसिबल है, जो आपको फ्री जो हेल्प है गाइडेंस दी जाएगी Vanicademy की तरफ से। और टेलीग्राम आप चैनल ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका लिंक है। और फेसबुक को भी आप Join कर सकते हो, पेज को लाइक कर सकते हो, काफ़ी सारी जो वहाँ पे इन्फॉर्मेशन आपके लिए अवेलेबल रहती हैं। सब्सक्राइब करें इस चैनल को और ज़रूर बेल आइकन को भी प्रेस करें यहाँ पे, ताकि आपको जो आने वाली वीडियोस हैं उसकी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। और thank you for watching this session, have a nice day.